दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मंद में हम आपको वताते चले की नालंदा जिले के चंडी थाना छित्र अंतरगत गोपी विघा गाओं के समेप सोम बार की साम अनियंत्रित बोलेरों की चपेट में आकर दो इवक जक्मी हो गए और घटना के बाद चालक बोलेरों लेकर फरार हो गया जक्मी वक की पहचान गोपी विघा गाओं निवासी हरदेव पासवान का पुत्र पवन कुमार और विजंदर पासवान का पुत्र उजवल कुमार के रूप में की गई जिनने वेतर इलाज के लिए अस्थानिये लोगों की मदब से चंडी रेफरल अस्पताल लाया गया जहां से उनकी नाजुक इस्थती को देखते हुए विहार सरीप सदर अस्पताल रेफर किया गया वियार सरीप सदर अस्पताल से भी दोनों युवक को वेतर इलाज के लिए पटना पीमसीच रेफर किया गया जहां इलाज के दोरान दोनों युवक की मौत हो गई वताया जाता है कि दोनों युवक तुलसी गड़गाओं सामान की खरिदारी करने जा रहे थे उसी दोरान तेज रफतार में आ रही अनियंत्रित बोलेरों ने दोनों को टक्कर मार दी जिससे वह जक्कमी हो गए वहिगटना के बाद आकरोशित ग्रामिनों ने फरार चालक पर कारवाई की मांग करते हुए सडक पर आगजनी कर सडक को जाम कर दिया देर रात तक पुलीस ने किसी तरह आकरोशित ग्रामिनों को समझा बुजा कर सडक जाम छोड़वाया जक्कमीवकों के इलाज के दवरान मत होने के वाद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है जबकि आकरोशित ग्रामिन आज सुवा से ही सब को सडक पर रखकर हरनौद चंडे मार्ग को जाम कर दिया है ग्रामिनों की माने तो यहाँ आए दिन हमेशा घटनाएं घटते रहती है और ग्रामिनों के द्वारा ब्रेकर की मांग की जा रही है वहीं पुलीस गटनास्तल पर पहुँच कर आकरोशित ग्रामिनों को समझाने बुझाने का प्रियास कर रही है एक ही गाउं के दो युवकों की मौत के बाद गाउं में भी सन्नाटाप पसला हुआ है तो बड़ी खबर हम आपको नालंदा से बता रहा है जहां नालंदा में वीती साम एक वोलेरो की टकर में दो युवक गंभीर रूप से जक्मी हो गए जिनकी इलाज के दौरान मौत हो गई है दोस्तों लगातार हम आप तक अपडेट्स पहुँचा रहे हैं अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जंद से सब्सक्राइब कर लिजे और पाईए बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरे अगर वीडियो अच्छा लगता है तो दोस्तों के साथ सेर कीजे, कॉमेंट्स कीजे और लाइक कीजे अगर वीडियो फेस्पूल पेज के नादम से देख रहा है तो पेज को फॉलो कीजे, धन्यवाद दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले